Hello and welcome to Mama's hygienic canteen. आप सभी का रश canteen में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे हेल्दी वेल्दी सा junglee sandwich. बच्चों का, बड़ों का, सबका फेवरेट और खूब सारे वेजीज, पनीर, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। और आसान तो इतना घर में मिलने वाले सभी सामान से ही बन जाता है। हेल्दी junglee sandwich बनाने के लिए हम बनाएंगे, इसमें हरी चटनी यूज़ होने वाली है। इसमें साथ ही हम बताएंगे कि हरी चटनी को काफ़ी देर तक हरा रखने के लिए उसमें क्या ऐड कर सकते हैं ताकि हरी चटनी का कलर हरा ही रहे। और उसके साथ में हम बनाएंगे वेजीज मिक्सचर। आगे बढ़ने से पहले जो भी मेरे चैनल पर नया है, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वो भी फ्री में। लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें और हाँ, कमेंट देना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए सबसे पहले हम बनाते हैं हरी चटनी। एक मिक्सिंग जार लिया है मैंने, उसमें डाला है हरा धनिया धोकर अच्छे से, और फिर उसके अंदर ऐड किया है अदरक घिसा हुआ। आप अदरक का पीस भी डाल सकते हैं। दो हरी मिर्ची डाल दी है, एक टमाटर कटा हुआ, और यहाँ पर मैंने लिए हैं दो आइस क्यूब। यही है वो जो आपकी चटनी को ख़त्म होने तक हरा रहे।
कच्चे आम के कुछ टुकड़े।
और अब इसमें ऐड किया है मैंने थोड़े से रोस्टेड पीनट यानी कि मूंगफली के दाने, भुना हुआ जीरा पाउडर आधी चम्मच, काली मिर्ची पाउडर आधी चम्मच और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और सभी को अच्छे से पीस कर हम साइड रख लेंगे। अब हम वेजिस मिक्सचर तैयार करते हैं। तो उसे बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बोल लिया है, इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ शिमला मिर्ची, बारीक कटी हुई प्याज और टमाटर। यहाँ पर टमाटर के जो बीज होते हैं वो उन्हें निकाल दिया था मैंने। अब इसमें ऐड किया है हल्के हुए कॉर्न। आप दूसरे वेजेस जो पसंद करते हैं उन्हें भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें डाला है मैंने वो हरी चटनी जो हमने पहले बनाकर रखी थी, उसमें से डेढ़ चम्मच इसमें ऐड कर दी है। नमक हमारी वेजेस के अकॉर्डिंग, भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चम्मच फ्रैंकी मसाला। यहाँ पर मैंने फ्रैंकी मसाला यूज़ किया है, उसकी रेसिपी अगर आपको जाननी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करूँगी, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर रेड चिली फ्लेक्स डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे ऑरिगेनो फ्लेक्स। आपके पास नहीं हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं।
और थोड़ा सा मैंने टमाटर सॉस डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो इस तरह से तैयार है हमारा वेजी मिक्सचर। अब हम चलते हैं मेन प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने ली है ब्रेड की स्लाइस और ये है मेरे घर का बना हुआ बटर। इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं कि घर की मलाई से शुद्ध देसी बटर किस तरह से बनाया जाता है। इसको थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है क्योंकि फ्रिज में रखा हुआ था, थोड़ा सा हार्ड है तो इसे मैंने मेल्ट कर लिया है और इसको स्प्रेड कर देंगे ब्रेड पर। और ये है हमारी हरी चटनी, देखा कितनी हरी है। और ये जब तक ख़त्म होगी तब तक हरी ही रहेगी और इस पर चारों तरफ से इक्वली स्प्रेड कर देंगे। एक और ब्रेड लेंगे, उस पर भी हम इसी तरह से बटर की कोटिंग करेंगे और इसको दूसरी ब्रेड पर हम रख देंगे। अब इसके ऊपर हम टॉपिंग करेंगे बॉइल्ड आलू की। बॉइल्ड आलू के स्लाइसेस मैंने कर लिए थे, प्याज के स्लाइसेस, टमाटर के स्लाइसेस और ये मैंने डाला है पतले पतले कैप्सिकम के स्लाइस। अब यहाँ पर स्प्रिंकल करूँगी फ्रैंकी मसाला, काली मिर्ची पाउडर और अब इस पर ग्रेट करेंगे थोड़ा सा चीज़। इसे आप अवॉइड भी कर सकते हैं। फिर से एक स्लाइस ब्रेड की लेंगे, उस पर बटर लगाएंगे और इसके इसी तरह से ढक देंगे। अब इसके ऊपर लगाएंगे हम अपना बनाया हुआ वेजीज मिक्सचर। चारों तरफ से इक्वली सेट कर देंगे। इस पर स्प्रेड करेंगे हम रेड सॉस और ये डाला है मैंने ग्रेटेड पनीर, है ना हेल्दी। और ये भी घर का बना हुआ पनीर है। इसको और हेल्दी करने के लिए मैंने यहाँ पर डाला है ग्रेट किया हुआ चुकंदर यानी बीट रूट। मैंने जहाँ तक कोशिश की है कि कोई भी चीज़ छूट ना जाए इसमें डालने से। जो पतली वाली भुजिया होती है वो भी मैंने इस पर डाल दी है। कोई भी फ्लेवर इधर उधर ना चला जाए, सारे फ्लेवर आज मेरे सैंडविच में ही आने वाले हैं। और एक और ब्रेड स्लाइस लेंगे, ऊपर से हम इसे कवर कर देंगे और इसको भी ऊपर से बटर से बटर से ढक देंगे, बटर की कोटिंग कर देंगे। और इस पर स्प्रिंकल करेंगे हम फ्रैंकी मसाला इसी तरह से। टॉपिंग आप कैसी भी कर सकते हैं, आपकी जैसी इच्छा हो, और ना करेंगे तो भी चलेगा। और इस तरह से देखिए मैंने टॉपिंग कर दी है और ऊपर से ग्रेट किया है चीज़। देखिए मिनटों में ही तैयार हो गया Healthy Wealthy Junglee Sandwich.
इसे आप तवे पर सेक भी सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं, बट बच्चों की डिमांड पर मैंने इसे थोड़ा सा बेक कर लिया है। लग रहा है ना यमीशियस? अब हम इसे सर्व करेंगे। So delicious, so yummicious. Look at the centre, सारे फ्लेवर यहीं पर है। So guys just try this for once. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अपनों का ध्यान रखिए। Thank you.